राजकिय पुरुष महिला पॉलिटेक्निक में अध्यनरत छात्र छात्राओं के लिए एक राहत की खबर सामने आई है। सासन ने प्रदेश में पॉलिटेक्निक संस्थानों में प्लेस्मेंट बढ़ाने की जिम्मेदारी प्राविदिक सिक्चा बिभाग को सोपी है। प्राविदिक सिक्चा बिभाग ने गत बर्स असी प्रतिसत छात्र छात्राओं को नोकरी दिलाने का लक्ष्य रखा है। जिसके लिए सायक निदेशक प्रशाशन कमलेस मनीतरपाथी ने प्रदेश के सभी संस्थानों को पत्र जारी करके इस समझ में निर्देश दिया है। निर्देश अनुसार कमपनियों की मांग के अनुसार निर्देशालिय से छात्र छात्राओं को संस्थानों में प्लेस्मेंट के लिए भेजा जाएगा। में पूल केंपस ड्राइब आयोजित होगा जिससे आसपास के संस्थानों को भी प्लेस्मेंट से जोड़ा जा सकेगा राज के पॉलेटेकनिक कॉलेज के प्रिंसिपल तजम्मुल अफजाल ने बताये कि गवर्मेंट प्लेटेकनिक मरदाबाद के साथ साथ यहां पर एक और प्लेटेकनिक दूसरा ठाकर द्वारा भी चलता है के साथ यहां पर एक दूसरा पॉड़र निक ठाकर द्वारा भी चलता है जिसमें दो ब्रांच हैं मेकेनिकल और कि अम्रादाबाद में तीन ब्रांच है से लेक्ट्रिकल मेकानिकल अभी इसी वीक में हमारे जे बी एम गुरूप में और विवेक गुरूप के अंदर के लिए डिन रहा है ये तीश्रीत पॉड्याहिट्पनीऊ है इम यह आईटी सी में भी बच्चे सत्नीचे गएसे अ कि कल अंलाइन टेस्ट हुआ है जिसमें जो आइकोना कंपनी है जिसमें 120 स्टुडेंट्स का सेलेक्शन प्रस्तावित है और आरे सील में अगले हफ्ते और हमारा प्लेस्मेंट ड्राइव होना है इसके साथ साथ बच्चों का प्लेस्मेंट के किस तरीके से हम कराएं हमारी पूरी टीम लगी है और बच्चो का जो बाडी लेंग्वेज है या उसका परस्नलिटी डवलप्मेंट के लिए भी हम प्रोग्राम चलाते हैं जो अभी परसो हमारा एक प्रोग्राम हुआ सुलक कम्मुनिकेशन का और एनर्जी कंजर्वेशन के ऊपर और कल हमने बच्चों को टबलेट डिस्ट्रिबूट क अब प्लेसमेंट हमारा लगातार टीम लिए काम कर रही है और हम एक पूल इंट्रव्यूट का कराते हैं नहीं कि हमारे भाध़े प्राइज़तिन है यह सुद्ट्रिंट को निटल इस्ट्रिक को मतने म्हाँ करते है झाल झाल